हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे amritsari fish curry. तो आइए देखते हैं हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले हमने लिया है रोहू मछली आधा किलो, जिसे हमने अच्छी तरह से धो लिया है। आप चाहे दूसरी भी मछली का इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमने लिए तीन मीडियम साइज़ के कद्दूकस किए हुए प्याज, टमाटर बारीक कटी हुई दो मीडियम साइज़ के, लहसुन एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई, अदरक एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई, एक नींबू, एक चम्मच नींबू का रस लेंगे, एक छोटी चम्मच जीरा, लगभग डेढ़ बड़ी चम्मच धनिया का पत्ता कटे हुए, एक बड़ी चम्मच दही, फेंटी हुई दही लेंगे हम। मसाले में हल्दी लिया है हमने एक बड़ी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर लेंगे एक बड़ी चम्मच, गरम मसाला पाउडर लेंगे एक छोटे चम्मच, और ये सरसों का दाना लिया है हमने लगभग एक छोटे चम्मच, नमक लेंगे स्वाद के अनुसार। सबसे पहले हम fish को फ्राई करेंगे, डीप फ्राई। आप चाहे तो ये प्रोसेस यहाँ पे स्किप कर सकते हैं, आप बिना फ्राई किए हुए मछली को भी बनाएंगे तो भी अच्छी बनेगी ये। तो चलिए इसे हम थोड़ा सा हल्दी और नमक मिला के इसे मिला देते हैं टॉस करके इस तरह से। और अब कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और इसे डीप फ्राई करेंगे। तो चलिए मछली को फ्राई कर लेते हैं हम। तो इसे हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए एक तरफ से ये फ्राई हो चुका है, इसे दूसरी तरफ पलट देंगे हम, और दूसरी तरफ भी हो जाने में इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और अलग रख देंगे। फ्राई करने से मछली का जो करापन है वो करी में बना रहेगा, इसलिए हमने फ्राई किया है। आप चाहे तो बिना फ्राई किए हुए भी बना सकते हैं। तो चलिए हमने मछली फ्राई कर लिया है, बाकी के भी मछली को हम फ्राई कर लेंगे इसी तरह से। तो अब हम एक दूसरे कढ़ाई में लगभग तीन चम्मच, तीन बड़े चम्मच तेल डालेंगे, गरम होने देंगे उसे, और डालेंगे सरसों, जीरा डाल देंगे। 20 से 30 सेकंड तक इसे हम भूनेंगे थोड़ा। जब ये चटकने लगेगा तब हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन। तो चलिए हमने ये लहसुन डाल दिया, अदरक भी डाल देते हैं। इसे भी हम 30 से 40 सेकंड तक भूनेंगे। उसके बाद अब इसमें डालेंगे प्याज। कद्दूकस किया हुआ प्याज जो हमने लिया था वो डाल देंगे। थोड़ा सा इसे मिक्स कर देंगे हम, थोड़ा सा भूनेंगे इसे लगभग एक मिनट। तो अब हम इसमें डालेंगे टमाटर और हम डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक डाल देंगे। याद रहे नमक हमने मछली फ्राई करते हुए समय भी डाला था। चलिए इसे हम भून लेते हैं। इसे भी एक डेढ़ मिनट तक हम भूनेंगे ताकि थोड़ा पानी जो है टमाटर का वो सूख जाए। तो अब हम इसमें डालेंगे धनिया का पत्ता। जो हमने पूरी धनिया का पत्ता लिया है उसमें से आधा इसमें हम डालेंगे। इसे भी मिला देते हैं हम। थोड़ी देर बीस से तीस सेकंड भुनेंगे इसे। और अब डालेंगे गरम मसाला पाउडर। और अब हम इसे एक से दो मिनट तक भुनेंगे। मसाला हमने भून लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी ग्रेवी के लिए। तो यहाँ पे हमने दो कप पानी का यूज किया है। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप ज़्यादा पानी यूज कर सकते हैं। चलिए इसे मिला देते हैं हम। इसे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे लगभग 30-40 सेकंड तक। तो देखिए अच्छी तरह से उबाल आ गया है पानी में।
देख सकते हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे मच्छी। तो चलिए मछली डाल देते हैं हम। अगर आप बिना फ्राई करे मछली डाल रहे हैं तो इसी समय बिना फ्राई करे मछली डाल सकते हैं। चलिए इसे थोड़ा सा मिला देते हैं हम ग्रेवी में। ध्यान रहे मछली टूटे ना, इसलिए हल्के हाथों से मिलाएंगे। और अब हम डालेंगे नींबू का रस। इसे भी थोड़ा मिक्स कर देंगे हल्के हाथों से। और अब इसे हम दो से ढाई मिनट तक ढक कर धीमी आंच पर पकाएंगे, ताकि जो ग्रेवी है मछली में अच्छी तरह से समा जाए। तो अब हम इसमें डालेंगे दही। दही डाल के भी धीरे धीरे से हम इसे मिलाएंगे दही को हल्के हाथों से। तो चलिए हम मिला देते हैं इसे। मिला के इसे हम 30 सेकंड 40 सेकंड तक गैस पर रहने देंगे। उसके बाद गैस बंद कर देंगे हम इसे। तो ये हमारा fish curry जो है रेडी हो गया है। तो चलिए हम इसे थोड़ा सा धनिया के पत्ते से सजा देते हैं। आप चाहे तो किसी बर्तन में निकाल के परोसते समय भी धनिया के पत्ता से गार्निश कर सकते हैं। देख सकते हैं आप। तो अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।